जै स्री राधे राधे हर हर महादेव मित्रो मैं प्रमोद सुकला आज आपको घर में निकलने वाली चीटियों के बारे की जानकारी देने जा रहा हूँ अगर घर में चीटियां निकल रही हैं तो यह आपके जीवन में होने वाली किसी बात को लेकर संकेत दे रही होती है इन्हें आप हलके में कभी मतलो घरों में चीटियों का निकलना हम आम बात समझ कर उस पर गौर नहीं करते लेकिन ये बहुत बड़ी घटनाओं के बारे में हमें संकेत दे रही होती है तो मित्रो आज हम इसी चीटियों के बारे की जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ चीटियां घर में उपर की ओर जा रही है या नीचे की ओर आ रही है इसके अलामा आपके घर में आई चीटियों को कुछ खाने को मिल रहा है या नहीं ये भी होने वाली कई घटनाओं प होती है लाल चीटी और एक होती है काली चीटी ये दोनों लाल चीटी और काली चीटी ये दोनों अलग अलग बातों का संकेत देती है यदि आपके घर में काली चीटिया आ रही है तो सुख और एशर वाला समय आने का संकेत वो देती है मित्रों काली चीटियां सामानित तोर पर घरों में चलती हुई दिखाई देती हैं कई बार लोग काली चीटियों को चीनी, हाटा, बिसकिट, ब्रेड कई प्रकार के खादिपदार भोजन के लिए डाल देते हैं काली चीटियों को खाना खिलाना शुब होता है, अगर चावल के भरे बरतल से चीटियां निकल रही है तो यह शुब शंकेत होते हैं इसका मतलब होता है कुछ ही दिनों में आपके घर में धन ब्रद्धी होने वाली है, आपकी आर्थिक इस्तिति में सुधार हो रहा है काली चीटिया आने से भवतिक सुख वाली चीजों के लिए भी शुभ माना जाता है और यदि आपके घर में कहीं भी लाल चीटिया दिखाई देती हैं तो आप साउधान हो जाए लाल चीटिया अशुभ का संकेत देती हैं भविश की परेशानियों, विवाद, धन से खर्च होने वाले कई संकेत चीटिया हमें देती हैं अगर लाल चीटिया आपके घर आ रही हैं तो यह सभी अशुभ काम आपके साथ होने वाले हैं इसके संकेत देती हैं लेकिन लाल चीटिया यदि मुख में अपने अंडा लेकर घर के अंदर आ रही हैं तो यह अच्छे संकेत लेकर आ रही हैं चलिए अब मैं बताता हूँ कि किस दिशा से चीटिया आती हैं तो उसका क्या प्रभाव पढ़ता है निश्चित दिशाओं से आपके घर चीटिया आती हैं तो आपके लिए शुबशंकेत देती हैं दरशल काली चीटिया आपके घर में उत्तर दिशा से आती हैं तो आपके लिए शुबशंकेत देती हैं दच्छिन दिशा से आ रही है तो ये भी बहुत ही फाइदे मंद होता है पूरब दिशा से अगर चीटिया आपके घर में आ रही है तो सकारात्मक सुचना आपके घर वो ला रही है पश्चिम दिसा से चीटिया यदि आ रही है तो ये समझ लिजिए कि आपके यहां किसी की यात्रा कहीं दूर होने वाली है यानि आपकी यात्रा के योग बन रहे हैं चीटियों को खाने के लिए खाद पदाद डालना चाहिए अगर चीटिया आपके घर में भूखी रहेंगी तो ये भी अशुब शंकेत आने वाले होते हैं जिससे आप पर प्रभाव पढ़ता है तो मित्रों इस छोटी सी जानकारी यदि आपको पसंद आई हुई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे धन्लिवादे मित्रों